अपने व्यस्तकाव समय से वक्त मिकार कर आप सभी पढ़ारे हैं, इसके लिए आप सभी का पढ़ारे हैं। अगले कुछ घंटे आपके लिए, समाज के लिए, राज और राष्ट के लिए बहुत महत्पूर्ण होने वाले हैं। आपके विचार, आपके सुझाओ, नक्यवल अपने सहर और जिले की दिशा दसा बदलने वाले होंगे, बल्कि आपके सार्थक चर्चा में जो बिंदु निकल कर आएंगे, उससे समाज के नौ मिर्मार में भी बहुत मदद मिलेगी। चर्चा में आपके साथ हैं राजिस्थान पत्रिका, पत्रिका समूर के प्रधान संपादर गुलाब पकारी जी और समूर के डिप्टी एडिटर गुनेज जैन जी। स्री गुलाब जी कोठारी सहर का पर्चे दूँ इसके पहले आपको बता दे कि संबाद सेथ की सर्चा में हमारे साथ सहर के मसुहूर अज्वक्ता, समाज सेरी, प्रोफेसर, पर्यावरणवित, धरंगुरू और अन, मानुनी प्रभुद्धिजर शामिर हैं। आए जानते हैं पत्रिका समूग के प्रधान संबादक स्री गुलाब जी कोठारी सहर के बारे में। अपने अंकसा से पत्रिका से जूर जाता है। इसका प्रमार तब तब दिख जाता है जब किसी सामाजी का मुष्ठान या आपदा के समय पत्रिका के एक आवान पर जन जन कंधे से कंधा मिलाकर अपनी भागीदारी के लिए आखड़ा होता है। एसा सायोग भी पत्रकाइता जगत में अब विनुत प्राय हो चला है या अगबार के स्वामी स्वाइभी नेखनी के धनी संपादक हो। राजिस्थान पत्रिका के संस्थापत सिर्दे कर पूर्चंजी कुलिस की ये परंपरा अब प्रधान संपादक के रूप में आजड़ई गुलाब जी कोठारी बखुबी निभार हैं। उनके अगबार के प्रधंप्रिष्ट पर प्रकासित अल्रेलेग नकेवल समाज कुछ अब जोड़ते हैं बल्कि हुक्मरावों को नसीहत देते भी नज़र आते हैं। आज के दोर में पत्रकालिता मिशन को मीलो छोड़कर मीडिया इंड़स्ट्री का रूप देने लगी है। उस दोर में मूल आधारित पत्रकालिता के प्रत्मान अस्थापित कर रहे गुलाब जी का शंपूर लेखन आजनिक जीवन मूल्यों का समावेश करती हुए और संस्क्रित अनुवाद से हटकर करपूर भास का प्रड़यन किया है। अभी तक विभिन भासाओं में कोठारी जी की 25 से अधिक पुष्ट के प्रकासित हो चुका है। भार्ति जान पीट का मूट देवी पुरस्टार भार्तेन हरिश्चन निश्पक्ष निर्भीग पत्रकाइता के लिए रामनाद ग्वेत का अवार्ड, महराणा मेवाड़ फांडेशन का हल्दी घाटी समान, डाकर रामनुह लोहिया सुमित पुरस्कार समेथ इंटरकल्च सिरे के मालपुरा कस्वे में हुआ, कोठारी की खुद को हमेशा एक द्यार्थी ही मानते रहे हैं, राजस्थान पत्रिका में अपने नियमित अस्तम, अस्पंधन और मानस में भारती मूल्यों, परंपराओं और संस्कित के संरक्षत के तौर पर निरंतर लिख रहे हैं, र इस परिवार के छोटे बड़े सभी सदस, कोठारी जी को बड़े वाईसार करकर समोधित करते हैं, एसे में मालिक और कर्वजारी का शंबंध कहीं गौड हो जाता है, गुलाब जी कोठारी के निर्कित में पत्रिका समूह आज देश के नवराज्यों से 38 संस्क्रणों का प परिवारों की सहायता हो या फिर गुजरात के भूकम पीड़कों की मदद और राजस्थान के अकाल प्रभाविक इलाकों में राहत सामगरी पहुचाने का काम पत्रिका इन सभी कामों में आगे रहा है, चुनाओं में मद्दाका जागुता का अनुठा काम पत्रिका लगा अपने संभाव सेथका अर्ट्रम के तार गुलाब जी कोठारी ने राजस्थान मद्द प्रदेश और च्छतीजगर में जिला मुख्यावयों और सहरों तक पहुचकर लोगों से उनकी समस्याय जानी और समध्धान के लिए सुझाव भी प्राप्त किये यह एक एसा भिया आए जैसे मा और बच्चे के बीच होता है कुठारी जी की यह साथ ना अन्वरत जारी है आए अब एक साथ फिल्म के जरिए जानते हैं पत्रिका समूव की विकास स्याक्रा के बारे लिए एक पच्च्र का अशी जनम जैपुर में पायो बड़ता बड़ता नाम शकल मरुगर में छायो काम करयो तो भारत भर में सुझस कमायो दस बारा अख बारा मिच्चे पहर जमण जनमी जदकूं बढ़ रही बढ़ा जा रही आज फग धर्की पर बढ़ रहा नजरा में आपार साथ मार्च 1956 को श्री करपूर चंद्र कुलिश ने राजस्थान पत्रिका की नीव रखी राजस्थान पत्रिका राजस्थान का अपना अथबार इतने बड़े न्यूस पेपर की शुरुआत कुछ मित्रों की मदद और सिर्फ 500 रुपए से हुई थी पर कुलिश जी के दिल में एक जोश था जुनून था और कुछ कर गुजरने की तमन्ना थी 1962 के बाद पत्रिका राजस्थान का एक प्रमुक अखबार बन कर उपरा लेकिन अभी तक पत्रिका सिर्फ एक शाम का अखबार था और 1964 में ये एक सुबह का अखबार हो गया और पत्रिका ने एक नई सुबह देखी इसके अलावा गैर हिंदी भाशी राज्जों में जिनमें पश्चिम बंगाल, करनाटक, तमिलनाडू, गुजराद, महराश्थु से अपने संसकराण शुरू किये आज राजस्थान, मध्यप्रदेश और 36 गढ़ के कोने कोने तक पहुँच रहा है पत्रिका यहां तक की नकसल प्रभावित क्षेत्र बस्तर के जगदलपुर से निकलने वाला पत्रिका राश्ट्री अस्तर का एक लोता हिंदी दैनिक अखबार है राजस्थान पत्रिका अखबार के रूप में हर दीन लोगों के घर के दर्वाजे खोलता है और पढ़ने के बाद मद के दर्वाजे खोलता है राजस्थान पत्रिका ने पूरे विश्व को जोड़ा है बदाई देते हो हैं आपको मुझे उम्मीद है कि राजस्थान पत्रिका इस तरह के कंस्ट्रक्टिव जर्नलिजम में एक एम भूमिका अदार करती रहेगी इस आपको एक्सिलेंस इन जर्नलिजम इस ओड़िट इमिन जर्नलिजम श्री गुलाव गुठारी जी और इस आउटस्टैंडें गंट्रिशन तोर्स जर्नलिजम यह जो केसर कट आप देख रहे हैं यह चुने पत्र की इमारत नहीं है यह राजस्तान पत्रिका का मंदिर है और यहां पत्र कारिता की सिद्धान्दों की फूजा होती है पत्रिका समुहुद्वारा प्रवर्दित पत्रिका.com उत्तर प्रदेश का एक प्रमुख डिजिटल प्लैटफॉर्म है उत्तर प्रदेश में 17 सिदंबर 2015 को पत्रिका.com की लॉंचिंग के बाद डिजिटल जनलिजम में पत्रिका ने नए आयाम स्थावित किये हैं एक साल के भीटर ही एक करोड से ज्यादा यूनीक विजिटर के साथ पत्रिका यूपी में डिजिटल जनलिजम का सिर्मौर बन गया जन सरुकार की पत्रकारिता हो या फिर मानवी ये मूल्यों से जड़ी Ground Report पत्रिका ने सब जगह बढ़ स्चड़ कर पत्रकारिता के धर्म को निभाया है तथ्यों से जड़ी पत्रकारिता का नतिजा ये रहा कि पत्रिका में प्रकाशित तमाम खबरों को शासन प्रशासन ने संग्यान में लिया और उन पर त्वरित कारवाई हुई निश्पक्ष खबनों और विश्रेशनात्मकर रिपोर्ट की वजह से यूपी के राजनेताओं, युमाओं और महिलाओं की पत्रिका पहली पसंद बन चुका है उत्तर प्रदेश से बाहर अन्य राज्यों में और देश से बाहर भी लाखों की संख्या में पत्रिका ऑनलाइन के रीड़त इस बात के सुबूत हैं कि पत्रिका आम जन की आवाज बन चुका है पत्रिका के बाठकों का 6 दशक से ज्यादा का भरोसा पत्रिका के लिए ऐसी विरासत है जो पत्रिका टीवी, डिजिटल और सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म के जरिये और मजबूत हो रही है पत्रिका के दो का दो झाल झाल